Hello everyone, this is Lavesh, welcome to the channel. तो आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं GFG POTD problem of the day. और आज का क्वेश्चन का नाम है यूनिक नंबर ऑफ अकरेंसेस। ये इजी प्रॉब्लम है and I feel the same. तो सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप क्वेश्चन को खुद पढ़ें, एक बार ही क्वेश्चन को ट्राई करें, क्वेश्चन को एटलीस्ट समझने का ट्राई करें। और फिर भी अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है, इसकी अप्रोच नहीं आती है, तो मैं आपको बताऊंगा, मैं आपको इंट्यूशन के साथ बताऊंगा कि इसमें कौन सा डेटा स्ट्रक्चर लगेगा और इसमें कैसे हम ईजिली बहुत ही लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में से कैसे सॉल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन समझा देता हूँ। तो क्वेश्चन है कि हमें इसमें एक एरे गिवन है। तो पहला एरे है वन वन टू फाइव फाइव। जो पहला एरे है वो है one one two five five. तो हमें क्या करना है, हमें ना इनकी फ्रीक्वेंसी निकालनी है सबसे पहले। तो क्वेश्चन समझा सम, क्वेश्चन में क्या रिटर्न करना है, ट्रू और फॉल्स रिटर्न करना है। मतलब इनपुट है ये और आउटपुट में हमें ट्रू या फॉल्स रिटर्न करना है। और आउटपुट में ट्रू जब आएगा जब जो एलिमेंट्स है ना, इनकी जो भी फ्रीक्वेंसी होंगी वो यूनिक होंगी। इसका क्या मतलब है कि सबसे पहले हमें क्या करना है, इसमें जितने भी एलिमेंट है उनकी फ्रीक्वेंसी लिख लेनी है कि वन की वन की फ्रीक्वेंसी कितनी बार है, दो बार है, दो की फ्रीक्वेंसी कितनी बार है, एक बार है। ये एलिमेंट है, ये उनकी फ्रीक्वेंसी है, मतलब वो कितनी बार एरे में प्रेजेंट है। फाइव की फ्रीक्वेंसी दो बार है। तो अब देखो इनकी फ्रीक्वेंसी क्या यूनिक है? नहीं, फ्रीक्वेंसी तो यूनिक नहीं है। यूनिक मतलब कि सेम है क्या, मतलब कि अलग अलग है क्या? नहीं है। क्यों? क्योंकि वन और फाइव की फ्रीक्वेंसी सेम आ रही है। तो इसमें हमें फॉल्स रिटर्न करना है इस वाले में आउटपुट में। तो यहाँ पर अगर हमें फ्रीक्वेंसी लिखे तो वन की फ्रीक्वेंसी कितनी बार है, वन की फ्रीक्वेंसी है एक बार, फिर टू की फ्रीक्वेंसी है एक दो तीन चार, चार बार, फिर फाइव की फ्रीक्वेंसी है दो बार, और फिर टेन की फ्रीक्वेंसी है तीन बार, एक दो तीन। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ना सबकी फ्रीक्वेंसी अलग अलग है, किस किसी भी दो की फ्रीक्वेंसी सेम नहीं है, एक चार दो तीन। तो इधर हमें ट्रू रिटर्न करना है। तो सबसे पहले अगर आप बिगनर है तो आप सोचेंगे सबसे पहले प्रॉब्लम्स को सब प्रॉब्लम में डिवाइड करा करो। सबसे पहले आपको फ्रीक्वेंसी निकालनी है और फ्रीक्वेंसी निकालने के बाद आपको चेक करना है कि क्या ये सारी अलग अलग है कि नहीं। तो इसमें कौन सा डेटा स्ट्रक्चर लग सकता है? तो फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए जो बेस्ट डेटा स्ट्रक्चर है वो आपका लग सकता है मैप। जावा के अंदर हम कोड करने वाले हैं, हैश मैप लग सकता है। तो अगर आपको हैश मैप नहीं आता है तो आप मेरी एक वीडियो देख सकते हैं, Java collection in one hour, मतलब उसमें मैंने कलेक्शन फ्रेमवर्क पूरा पढ़ा रखा है एक आवर में। उसमें आप क्यू भी सीख जाएंगे, सॉरी, उसमें आप क्यू भी सीख जाएंगे, स्टैक भी सीख जाएंगे, लिंक लिस्ट भी सीख जाएंगे, एरे लिस्ट भी सीख जाएंगे, हैश मैप, ट्री मैप, सब कुछ पढ़ा रखा है उसमें मैंने, हैश सेट, ट्री सेट, सब कुछ, एटलीस्ट सब कुछ ही पढ़ा रखा है, जो जो हमारे पास इंपॉर्टेंट कलेक्शन फ्रेमवर्क होते हैं सब कुछ पढ़ा रखा है। तो यहाँ पर आप हमारे पास लग रहा है हैश मैप। तो हैश मैप के लिए जो बेस्ट उसका यूज केस है वो है कि हम एरे अगर गिवन होता है तो हम फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं। तो हैश मैप की मदद से हम फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, वो मैं बताऊंगा कि कैसे निकालेंगे। और फिर मैं क्या करूंगा, हैश मैप में लूप लगाऊंगा। हैश मैप में लूप लगाना भी मैं आपको बताऊंगा कि फॉर ईच लूप से हम हैश मैप में लूप लगा सकते हैं। और लूप लगाने के बाद मैं क्या करूंगा, इनकी सारी फ्रीक्वेंसी को एक सेट में डलवा दूंगा, क्योंकि सेट की प्रॉपर्टी होती है कि उसमें यूनिक एलिमेंट रहते हैं। सेट, सेट की प्रॉपर्टी होती है उसमें यूनिक एलिमेंट रहते हैं। और फिर अगर सेट और मैप का साइज बराबर है तो ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। अब यहाँ पर मैप का साइज कितना है, तीन है, और सेट का साइज कितना होगा, सेट में तो दो ही एलिमेंट होंगे ना, वन दो, क्योंकि सेट में रिपीटेटिव एलिमेंट नहीं आते हैं, तो सेट का साइज हो जाएगा दो। तो इधर हम फॉल्स रिटर्न कर देंगे। यहाँ पर मैप का साइज भी फोर है और सेट का साइज भी फोर है, तो यहाँ पर हम ट्रू रिटर्न कर देंगे। तो चलिए बढ़ते हैं कोड की तरफ और कोड करते हैं। सबसे पहले हमें फ्रीक्वेंसी भरवानी है मैप के अंदर। सबसे पहले यहाँ पर मैं मैप डिक्लेयर कर दूंगा इंटीजर कॉमा इंटीजर का, इसका नाम दूंगा मैं frequency map new hash map. मैं एक लूप चलाऊंगा जो कि मेरे पूरे एरे में चलेगा। एरे का साइज मेरा एन के बराबर है। फिर मैं यहाँ पर क्या करूंगा कि अगर फ्रीक्वेंसी मैप में की पहले से ही प्रेजेंट है, की क्या हो सकती है, एरे ऑफ आई, अगर पहले से ही प्रेजेंट है तो क्या करना है, और पहले से नहीं प्रेजेंट है तो क्या करना है। अगर पहले से नहीं प्रेजेंट है तो मैप के अंदर उस की को डलवा दो और फ्रीक्वेंसी हो जाएगी उसकी वन, क्योंकि अभी वो पहली बार आई है ना मैप के अंदर। और अगर, अगर मैप के अंदर वो की पहले से ही प्रेजेंट है तो उसकी वैल्यू को ओवरराइट करा दो, की तो वही रहेगी पर जो उसकी प्रीवियस वैल्यू थी ना उसमें वन प्लस करवा दो। तो वैल्यू निकालने के लिए frequency map dot get array of I करेंगे और उसमें हम वन को प्लस करवा देंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास मैप आ चुका है जिसमें की है एलिमेंट और उनकी वैल्यू है हमारे पास आ, उनकी फ्रीक्वेंसी। इस वजह से हमने नाम भी फ्रीक्वेंसी मैप रखा है। अब हम एक सेट बना लेंगे, उस सेट में हम क्या करेंगे, जो भी फ्रीक्वेंसी है उसको डलवा देंगे। Set equal to new hash set. अब हम क्या करेंगे, फॉर लूप लगाएंगे, मतलब लूपिंग करेंगे मैप के अंदर। तो मैप के अंदर लूपिंग करने के लिए हमको क्या करना होता है, फॉर ईच लूप का इस्तेमाल करना होता है। तो फॉर ईच लूप जिन्हें भी नहीं आता है, मैं आपको सिंटैक्स बता देता हूँ। तो आपको मैप के अंदर आइटरेट करना है। तो मैप की जो भी की होगी ना, मैप की जो भी की होगी उसका आपको पहले डेटा टाइप लिखना है इंट, और फिर आपको कोई सा भी वेरिएबल लिख देना है। तो मैं इसको लिख देता हूँ आइटम, और यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको आइट्रेट करना है मैप की कीज में। तो मैप को कीज, मैप, मैप, मैप की जो कीज है उसे हम सेट में बदलने के लिए एक फंक्शन होता है। सबसे पहले आपको मैप का नाम लिखना होता है और यहाँ पे लिखना होता है की सेट। तो ये फंक्शन क्या करता है, मैप में जितनी भी कीज हैं उनका सेट बना के हमें रिटर्न कर देता है। तो यहाँ पर हम एक तरीके से सेट में आइट्रेट कर रहे हैं, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, तो जो उसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी हो जाएगी हमारे पास frequency map dot get item. तो यहाँ पर हमें एक एक करके फ्रीक्वेंसी मिलती जाएगी, उस फ्रीक्वेंसी को मैं सेट में ऐड करवाता जाऊंगा और लास्ट में मैं रिटर्न कर दूंगा कि भाई अगर सेट का साइज मेरे मैप के साइज के बराबर है तो मैं रिटर्न कर दूंगा ट्रू, अदरवाइज मैं रिटर्न कर दूंगा फॉल्स। इसे आप डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते थे, इतने पार्ट को लिखने की जरूरत नहीं थी, पर जो बिगिनर हैं उनको समझाने के लिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पर मैंने टर्नरी ऑपरेटर लगाया है। टर्नरी ऑपरेटर में क्या होता है, यहाँ पर एक एक्सप्रेशन होती है, अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू है, अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू है तो ये वाला चीज रिटर्न हो जाएगी, अगर ये एक्सप्रेशन फॉल्स है तो ये वाली चीज रिटर्न हो जाएगी। सो ये काफी सिंपल था, आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। इस केस में क्या होगा कि अगर दोनों का साइज इक्वल होगा देन ट्रू रिटर्न हो जाएगा, अगर अनइक्वल होगा तो फॉल्स रिटर्न हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी मैप कर देता हूँ मैप की जगह। एक बारी इसको रन करके देखते हैं, कंपाइल करके देखते हैं, देखते हैं सही चलता है कि नहीं चलता है सही। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सही चल रहा है। सबमिट करके देखते हैं तो ये प्रॉब्लम सबमिट भी हो रही है। तो आई होप आज की प्रॉब्लम आपको समझ में आई होगी। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी डिस्कस कर लेते हैं हम। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पर कितनी लग रही है, यहाँ पर हमने एक फॉर लूप लगाया है जो कि एन टाइम चल रहा है, दूसरा फॉर लूप भी वर्स्ट केस में एन टाइम चलेगा। तो जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई हमारे पास वो कितनी हो गई, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई पहले फॉर लूप के लिए बिग ऑफ एन, दूसरे फॉर लूप के लिए बिग ऑफ एन, तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई बिग ऑफ टू एन। तो एवरेज टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई बिग ऑफ एन क्योंकि टू कांस्टेंट है, तो यहाँ पर हमारी लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई है। तो लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। अब आप कहोगे सेट में भी हम ऐड करवा रहे हैं और मैप में भी ऐड करवा रहे हैं, तो सेट और मैप में जो ऐड करवाने की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो कांस्टेंट होती है, तो वो हम नहीं गिनेंगे। तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लीनियर है, तो लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में हमने इसको सॉल्व कर लिया है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में हमने एक मैप बनाया है और एक सेट बनाया है। तो मैप के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा एन एलिमेंट्स आ सकते हैं और मैप के अंदर भी एन एलिमेंट्स आ सकते हैं। तो big of N for map और big of N for set. तो टोटल जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो गई वो हो गई बिग ऑफ टू एन। तो आई होप आपको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। आज की वीडियो पसंद आई इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।